बच्चों, आज हम इस वीडियो में देखेंगे कक्षा बारहवीं का थर्ड चैप्टर, मतलब ये कि साझेदारी का पुनर्गठन। इसमें विद्यमान साझेदारों के लाभ विभाजन अनुपात में परिवर्तन किस रूप में किया जाएगा, इसके बारे में हम जानेंगे। कोई भी स्थिति हो सकती है जिसमें कि लाभ विभाजन अनुपात में परिवर्तन किया जा सकता है। उससे पहले हम यह देखते हैं कि इस चैप्टर में कौन-कौन से टॉपिक्स में हम पढ़ने वाले हैं या इसका पाठ्यक्रम क्या है। सबसे पहले इसका है साझेदारी फर्म का पुनर्गठन का आशय। पुनर्गठन से मतलब क्या है, रिकॉन्स्टिट्यूशन का क्या अर्थ है, इसके बारे में हम इस चैप्टर में देखेंगे। उसके बाद है विद्यमान साझेदारों के लाभ विभाजन अनुपात में परिवर्तन, किस स्थिति में परिवर्तन की जा सकती है उसके बारे में भी इस चैप्टर में ही जानेंगे। उसके बाद त्याग और प्राप्ति अनुपात, अगर कोई साझेदार को, कोई साझेदार अगर त्याग कर रहा है अपने अनुपात का या किसी साझेदार को प्राप्त हो रहा है किसी और साझेदार से, तो उसके अनुपात के बारे भी, बारे में भी इसी चैप्टर में पढ़ा जाएगा। उसके बाद देखते हैं ख्याति का अर्थ एवं समायोजन। ख्याति के बारे में हम पिछले चैप्टर में भी पढ़ चुके हैं, मतलब दूसरे चैप्टर में, कक्षा बारहवीं के ही दूसरे चैप्टर में पढ़े थे, जिसमें ख्याति के बारे में था, ख्याति का मूल्यांकन कैसे करना है, कितने प्रकार के ख्याति हैं, तो उसके बारे में थोड़ा और आगे का हम पढ़ेंगे। उसके अलावा क्या समायोजन किया जा सकता है अगर लाभ विभाजन अनुपात में किसी प्रकार से परिवर्तन होता है तो। उसके बाद देखते हैं संपत्ति एवं दायित्वों का पुनर्मूल्यांकन संबंधित लेखे। पुनर्मूल्यांकन मतलब ये है कि जब संपत्ति और दायित्व किसी भी फर्म में होता है, किसी भी बिजनेस में होता है, तो उसको हम फिर से रीवैल्यू करके, फिर से उसका मूल्यांकन करके किस प्रकार से लिखेंगे, इसके बारे में भी संबंधित लेखे के बारे में हम जानेंगे। उसके बाद है साझेदारों का पूंजी खाता एवं स्थिति विवरण। पूंजी खाते के बारे में हम लोग, हमने फर्स्ट चैप्टर में पढ़ा था, उसमें ये देखा था कि साझेदारों के पूंजी खाते कितने प्रकार के हैं, किस रूप से बनते हैं, और उसके अलावा हम देखेंगे कि स्थिति विवरण कैसे बनेगी इसमें। ये तो था पाठ्यक्रम जो इस चैप्टर का है। अब हम देखते हैं कि शब्दावली, कुछ शब्दावली हैं जो इस चैप्टर में इस्तेमाल किया जाएगा, जो आप लोगों को जानना बहुत ज़रूरी है। कुछ टर्मिनोलॉजीज़ हैं, उसके बारे में देखते हैं। सबसे पहले यहाँ पर है पुनर्गठन। पुनर्गठन का मतलब रिकॉन्स्टिट्यूशन। रिकॉन्स्टिट्यूशन से मतलब ये है कि साझेदारी वैध व्यवसाय का बिजनेस करता है तो उसमें जो भी लाभ का अनुपात, जो भी अगर बांटा जाएगा एक या एक से दो साझेदारों के बीच जो भी अनुबंध हो रहा है या समझौता हो रहा है, उसको बोला जाता है रिकॉन्स्टिट्यूशन। और अगर उनके रहते हुए अगर विद्यमान साझेदार कुछ भी अपने लाभ विभाजन अनुपात में किसी प्रकार से चेंजेस लाते हैं या परिवर्तन लाते हैं तो उस केस में होता है साझेदारों का पुनर्गठन किया जाता है। उसके बाद है त्याग का अनुपात। त्याग का अनुपात मतलब जो भी समर्पित किया जाएगा, समर्पित अनुपात जो रहेगा वही त्याग का अनुपात रहेगा। इसका जो सूत्र है वो इस प्रकार से, पुराना अनुपात माइनस नया अनुपात।
उसके बाद है नफ़े का अनुपात। नफ़े का अनुपात मतलब अगर किसी प्रकार से कोई साझेदार को कुछ प्राप्त हो रहा है तो उसमें कौन सा अनुपात होगा, मतलब पाने का अनुपात, प्राप्ति का अनुपात जो भी होगा वो होगा नफ़े का अनुपात। तो इसका जो सूत्र है वो इस प्रकार से है, नया अनुपात माइनस पुराना अनुपात। आखिरी में जो है वो है रिवैल्यूएशन, मतलब पुनर्मूल्यांकन। पुनर्मूल्यांकन में ये देखा जाएगा जितनी भी संपत्ति और दायित्व हैं जो भी इस फर्म में है, जो भी किसी भी फर्म में है, तो उसको फिर से पुनर्मूल्यांकन, फिर से उसका मूल्यांकन करके लिखा जाना और जानना। तो ये जो चार इसमें टर्मिनोलॉजीज थी जो आगे आप लोगों को इस चैप्टर में काम आएगा। अब हम देखते हैं कि साझेदारी फर्म का पुनर्मूल्यांकन का अर्थ क्या होता है। जैसे कि पहले हमने देखा था कि साझेदारी फर्म वैध व्यवसाय का एक या एक से अधिक लाभ का जो भी वितरण किया जाता है, जो भी बांटा जाता है, एक या एक से अधिक साझेदारों के मध्य एक अनुबंध, एक समझौता है, और अगर इस इस बीच अगर किसी प्रकार से कोई भी लाभ विभाजन अनुपात में परिवर्तन आता है तो उस केस में साझेदार का पुनर् पुनर्गठन करना बहुत ही आवश्यक हो जाता है। और यह पुनर्गठन भी किसी विशेष दशाओं में किया जाता है, ऐसे नहीं कि किसी भी दशाओं में इसका पुनर्गठन कर दिया जाए। तो सबसे पहली जो दशा है उसमें यह है कि विद्यमान साझेदारों को लाभ हानि अनुपात में परिवर्तन होने पर अगर किसी प्रकार से लाभ अनुपात में, लाभ प्राप्ति अनुपात में या किसी भी अनुपात में अगर किसी प्रकार से परिवर्तन हो रहा है तो उस केस में साझेदारी फर्म का पुनर्गठन किया जाता है। उसके बाद हम देखेंगे नए साझेदार के प्रवेश करने पर अगर किसी प्रकार से कोई भी नया साझेदार प्रवेश कर रहा है साझेदारी में तो उस स्थिति में भी साझेदारी का पुनर्गठन करना आवश्यक हो जाता है। उसके बाद किसी साझेदार की अवकाश ग्रहण करने पर, अगर रिटायरमेंट हो रहा है, किसी प्रकार से अवकाश ग्रहण कर रहा है, अवकाश ग्रहण करने की कोई भी स्थिति हो सकती है। जब कोई साझेदार अवकाश ग्रहण कर रहा है मतलब उस साझेदारी से एक साझेदार कम हो जाएगा, तो उस केस में भी, उस स्थिति में भी साझेदारी फर्म का पुनर्गठन किया जाता है। उसके बाद है किसी भी साझेदार की मृत्यु होने पर, अगर किसी प्रकार से कोई साझेदार की मृत्यु हो जाती है तो उस स्थिति में भी साझेदारी फर्म का पुनर्गठन करना आवश्यक हो जाता है। उसके बाद लास्ट में साझेदारी फर्म का एकीकरण या विलय होने पर, मतलब अमलगमेशन होने पर, अगर किसी प्रकार से एकीकरण हो रहा है किसी साझेदारी फर्म का या विलय हो रहा है, उस केस में भी साझेदारी फर्म का पुनर्गठन करना आवश्यक हो जाता है। अब हम देखते हैं कि विद्यमान साझेदारों के लाभ विभाजन अनुपात में परिवर्तन किस प्रकार से किया जाता है, मतलब changes in the mutual profit sharing of the existing partners.
अब यहाँ पर कभी-कभी ऐसा होता है कि विद्यमान साझेदार आपस में यह तय करते हैं कि जो भी लाभ विभाजन अनुपात है उसमें किसी प्रकार से परिवर्तन किया जाए। अगर परिवर्तन किया जाना है तो फिर इस स्थिति में भी साझेदारी फर्म का पुनर्गठन किया जाता है। जैसे कि परिवर्तन की आवश्यकता कब पड़ती है? जब पूंजी में किसी प्रकार से वृद्धि करनी हो, प्रबंध में किसी प्रकार से और अच्छा करना हो, या फिर किसी प्रकार से भागीदारी किसी और साझेदार को भागीदारी में लेना है, तो इस स्थिति में साझेदारी फर्म का पुनर्गठन किया जाता है। अब यहाँ पर यह देखेंगे कि इस प्रकार के परिवर्तन के कारण कुछ चेंजेस आते हैं, कुछ परिवर्तन आते हैं। मतलब ये किसी के साझेदार के लाभ का अनुपात बढ़ता है, किसी का घटता है। और अगर किसी साझेदार के में लाभ का अनुपात अगर बढ़ रहा है तो वो नफ़े का साझेदार कहलाएगा, और अगर किसी साझेदार के लाभ में कमी हो रही है तो वो हो जाएगा त्याग के अनुपात का साझेदार। इस स्थिति में जो साझेदार जिसको प्रॉफिट हो रहा है, जिसको लाभ हो रहा है, जिसके अनु जो नफ़े का साझेदार है, वो कुछ रकम जिस साझेदार को के लाभ में कमी आ रही है या जो फिर त्याग वाला जो साझेदार है उसको कुछ रकम देगा क्षतिपूर्ति के रूप में, और इस यह जो रकम है उसको ख्याति या प्रीमियम भी कहा जाता है। तो इस प्रकार से इसकी जो पूर्ति होती है एक साझेदार से दूसरे साझेदार के द्वारा की जाती है। अब इसी प्रकार से जो भी उसमें संपत्ति होगा, जो भी संपत्ति है, जो भी दायित्व है, उसका पुनर्मूल्यांकन भी किया जाता है, फिर उसके लाभ हानि भी निकाला जाता है और इसी प्रकार से कुछ समायोजित प्रविष्टि भी की जाती है। मान लीजिए यहाँ पर तीन साझेदार हैं, अ, ब और स। उनका जो अनुपात है दो अनुपात दो अनुपात एक है। अब उन्होंने यह तय किया है कि पुराना जो अनुपात है उसमें हम किसी भी प्रकार से उस पुराने अनुपात में हम लाभ हानि का विभाजन नहीं करेंगे और एक नया अनुपात होगा। मान लीजिए नया अनुपात है एक अनुपात एक अनुपात एक, तो इस स्थिति में साझेदारी फर्म का पुनर्गठन करने की आवश्यकता पड़ती है। अब हम देखते हैं नए साझेदार का प्रवेश, मतलब admission of a new partner. जब विद्यमान साझेदार को ऐसे लगता है कि किसी प्रकार से पूंजी में वृद्धि की जाए या किसी प्रकार से कार्यकुशलता में वृद्धि की जाए तो वे नए साझेदार का प्रवेश ले सकते हैं। साझेदारी अधिनियम 1932 में यह कहा गया है, यह आदेश है कि यदि साझेदार को अगर पार्टनरशिप डीड में यह बोला गया है कि अगर किसी प्रकार का कुछ भी नियम नहीं है नए साझेदार के प्रवेश के लिए, तो सर्वसम्मति से जो विद्यमान साझेदार उस समय बिजनेस में हैं वो अपने सर्वसम्मति से या म्यूचुअल कंसर्न से नए साझेदार को प्रवेश दे सकते हैं। और जब नए साझेदार को प्रवेश दिया जाता है तो उस केस में साझेदारी फर्म का पुनर्गठन करने की आवश्यकता पड़ती है। मान लीजिए कि फर्म में अ, ब और स तीन साझेदार हैं जो अपना अनुपात दो अनुपात दो अनुपात एक में बांटते हैं, अपना लाभ और हानि को जो बांटते हैं वो दो अनुपात दो और एक के अनुपात में बांट रहे हैं। अब उन्होंने डी को एडमिशन दिया है एक बटे पाँच भाग में, तो अब फिर से इनका अनुपात चेंज होगा क्योंकि पहले तीन साझेदार थे और अब चार हो गए हैं। तो इस स्थिति में साझेदारी फर्म का पुनर्गठन करने की आवश्यकता पड़ती है। इसके बाद हम देखते हैं विद्यमान साझेदार की निवृत्ति, मतलब retirement of an existing partner. किसी कारण से कोई भी साझेदार निवृत्त हो सकता है अगर उसकी स्थिति सही नहीं है, वृद्धावस्था भी हो सकती है या कोई और भी कारण हो सकता है कि वो स्वस्थ नहीं है, वृद्धावस्था है या फिर पागल हो गया है। तो इस स्थिति में नए साझेदार जो भी है वो साझेदार अपनी निवृत्ति ले सकता है या रिटायरमेंट ले सकता है। जब वो रिटायरमेंट ले लेगा तो इस प्रकार से यह माना जाएगा कि उसका संबंध उस साझेदारी फर्म से या उस बिजनेस से अब समाप्त हो गया है। तो इस प्रकार से वो किसी भी काम में भाग नहीं ले सकेगा। तो उस स्थिति में भी साझेदारी फर्म के पुनर्गठन की आवश्यकता पड़ती है। और ये अगर पार्टनरशिप एट will है या इच्छा अनुसार साझेदारी की गई है तो साझेदार कभी भी रिटायरमेंट ले सकता है अपनी इच्छा के अनुसार। अब इस पॉइंट में, इस टॉपिक में हम एक उदाहरण देखते हैं। तीन साझेदार हैं, राम, श्याम और कृष्णा। अब मान लीजिए कि इसमें से जो श्याम है उसकी तबीयत ठीक नहीं है या वो किसी प्रकार से रिटायरमेंट लेना चाहता है तो वो रिटायरमेंट ले सकता है, लेकिन जो बाकी के जो दो पार्टनर्स हैं वो उस बिजनेस को कैरी करेंगे, उस बिजनेस को आगे चलाएंगे। तो इस स्थिति में भी उनका जो भी अनुपात होगा, लाभ विभाजन अनुपात जो भी होगा, उसमें चेंजेस आ जाएगा, उसमें परिवर्तन होगा। तो इस स्थिति में साझेदारी फर्म के पुनर्गठन की आवश्यकता पड़ती है। अब हम देखते हैं विद्यमान साझेदार की मृत्यु। अगर partnership firm में पांच पार्टनर्स हैं, ए, बी, सी, डी और ई, अगर ये सुचारू रूप से बिजनेस को चला रहे हैं, व्यवसाय को चला रहे हैं और इसी बीच अगर एक पार्टनर की मृत्यु हो जाती है, माँ ए की अगर मृत्यु हो जाती है, उसके बाद जो भी विद्यमान साझेदार हैं वो उस बिजनेस को, उस व्यवसाय को वैसे ही आगे चालू रखेंगे। तो इस स्थिति में फिर से इनका जो भी अनुपात होगा, अगर A B C D E पांच पार्टनर्स हैं, उनका अगर अनुपात है तीन अनुपात दो अनुपात एक अनुपात तीन अनुपात और फिर दो, तो इसमें से ए की मृत्यु हो गई, मतलब जो तीन का जो अनुपात था वो हट गया। अब बाकी के चार पार्टनर्स हैं वो बिजनेस को आगे बढ़ाएंगे। तो इस स्थिति में फिर से उनके लाभ अनुपात में परिवर्तन होगा। तो इस स्थिति में भी साझेदारी फर्म का पुनर्गठन किया जाता है।
अब हम उसके बाद देखेंगे लाभ विभाजन अनुपात में परिवर्तन। कुछ मदें ऐसी हैं कि जिनके कारण लाभ विभाजन अनुपात में समायोजन किया जाना चाहिए ताकि जितने भी पार्टनर्स हैं सब में जो भी कार्य है वो समान रूप से चले या जो भी अनुपात है वो समान रूप से हो। तो इस स्थिति में भी साझेदारी फर्म का पुनर्गठन किया जा सकता है। उसमें से कुछ दशाएँ इस प्रकार से हैं। त्याग तथा प्राप्ति अनुपात का निर्धारण करना, अगर निर्धारण करना है तो उस स्थिति में भी साझेदारी फर्म का पुनर्गठन किया जा सकता है। उसके बाद ख्याति का समायोजन करना, ख्याति का समायोजन कब होगा? जब कोई साझेदार रिटायर हो रहा है या नए पार्टनर्स को हम एडमिशन दे रहे हैं तो उस स्थिति में भी ख्याति का मूल्यांकन करके फिर उसका समायोजन किया जाता है। उसके बाद है संचय व अतिरिक्त लाभों का समायोजन करना, अगर किसी प्रकार से अतिरिक्त लाभ है तो उसका समायोजन करना, तो उस स्थिति में भी अनुपात, नया अनुपात निकालना पड़ता है, तो परिवर्तन होता है अनुपात में। फिर उसके बाद है संपत्ति एवं दायित्वों के पुनर्मूल्यांकन करना और उसका उससे संबंधित लेखा करना, तो उस स्थिति में भी लाभ विभाजन अनुपात या जो भी अनुपात में अनुपात है उसमें परिवर्तन किया जाता है। अब हम देखते हैं त्याग अनुपात मतलब सैक्रिफाइसिंग रेशियो। त्याग अनुपात वो है कि अगर कोई विद्यमान साझेदार है या वर्तमान साझेदार है और कोई नए साझेदार को प्रवेश देना या नए साझेदार है या किसी नए साझेदार को प्रवेश दिया गया है, तो उस स्थिति में ख्याति का जो मूल्यांकन किया जाएगा, जो भी अपना भाग जो समर्पित करेगा आने वाले साझेदार को, उसका जो भी हिस्सा होगा, लाभ का हिस्सा, वो जब समर्पित करेगा उस साझेदार को, तो वो होगा त्याग का अनुपात मतलब सैक्रिफाइसिंग रेशियो। उस स्थिति में उसका सूत्र इस, इस प्रकार से होगा, पुराना अनुपात माइनस नया अनुपात means old ratio minus new ratio. और त्याग का अनुपात इसलिए निकालने की आवश्यकता पड़ती है कि ख्याति का जब भी मूल्यांकन किया जाता है तो त्याग के अनुपात में किया जाता है। अब हम देखेंगे लाभ प्राप्ति का अनुपात मतलब गेनिंग रेशियो, नफे का अनुपात। तो इसमें अगर कोई साझेदार है, कोई साझेदार अगर रिटायर हो रहा है, फर्म को छोड़ के जा रहा है, उसके लाभ में से जो भी हिस्सा मिलेगा वो होता है नफे का अनुपात मतलब गेनिंग रेशियो। तो इसका जो भी सूत्र है वो इस प्रकार से है, नया अनुपात माइनस पुराना अनुपात मतलब new ratio minus old ratio. तो इस प्रकार से ये सारे पॉइंट्स हैं जिस पर कि साझेदारी फर्म का पुनर्गठन किया जाना चाहिए। आइए अब हम देखते हैं त्याग अनुपात और लाभ प्राप्ति नफे अनुपात में अंतर। सबसे पहले इसमें देखेंगे आशय। आशय में ये दिया है, नए साझेदार के पक्ष में पुराने साझेदार अपने अपने हिस्से का जिस अनुपात में त्याग करते हैं उस अनुपात को त्याग अनुपात कहा जाता है। मतलब ये कि नए साझेदार अगर आ रहा है और उस केस में अगर पुराने साझेदार अपने हिस्से का कुछ पार्ट नए साझेदार को देते हैं तो उसे त्याग अनुपात कहा जाता है। लाभ प्राप्ति नफे के अनुपात में किसी साझेदार के अवकाश ग्रहण या मृत्यु हो जाने पर पुराने साझेदारों के लाभ के अनुपात में वृद्धि हो जाती है। जिस अनुपात में यह वृद्धि होती है उस अनुपात को लाभ प्राप्ति अनुपात कहा जाता है। इसमें यह है कि अगर कोई साझेदार अवकाश ग्रहण कर रहा है या उसकी मृत्यु हो रही है तो उसका जो अनुपात है बाकी साझेदारों में बढ़ जाता है, जिससे कि अनुपात में वृद्धि हो जाती है, तो इसे लाभ प्राप्ति अनुपात कहा जाता है। दूसरा, गणना। गणना में देखते हैं त्याग अनुपात का। त्याग अनुपात की गणना नए साझेदार के प्रवेश के समय की जाती है। जब नए साझेदार आता है, जब नए साझेदार आता है, प्रवेश लेता है, तब त्याग अनुपात की गणना की जाती है। नफे या लाभ प्राप्ति अनुपात की गणना किसी साझेदार की मृत्यु या अवकाश ग्रहण करने पर की जाती है। इस केस में अगर कोई साझेदार की मृत्यु हो रही है या वो अवकाश ग्रहण कर रहा है, तब उसमें लाभ प्राप्ति अनुपात की गणना की जाएगी। गणना विधि। पुराने अनुपात से नए अनुपात को घटाकर त्याग अनुपात की गणना की जाती है। पुराना अनुपात माइनस नया अनुपात बराबर त्याग अनुपात। मतलब जब इसकी गणना करेंगे हम त्याग अनुपात की, तो पुराने अनुपात से नए अनुपात को घटाएँगे, तो जो भी आएगा वो होगा त्याग अनुपात। अब लाभ प्राप्ति अनुपात में देखते हैं। नए अनुपात में से पुराने अनुपात को घटाकर लाभ प्राप्ति अनुपात की गणना की जाती है। नया अनुपात माइनस पुराना अनुपात बराबर नफे या लाभ प्राप्ति का अनुपात। मतलब इसमें नए अनुपात से हम पुराने अनुपात को घटाएँगे, तब यह आएगा लाभ प्राप्ति का अनुपात। चौथा, अनुपात में कमी या वृद्धि। त्याग अनुपात से पुराने साझेदारों का लाभ हानि अनुपात कम हो जाता है और लाभ प्राप्ति अनुपात में शेष साझेदारों के लाभ प्राप्ति अनुपात में वृद्धि हो जाती है। त्याग कर रहे हैं तो कमी आएगी और अगर हमको किसी प्रकार से प्राप्ति हो रही है तो वृद्धि हो जाएगी। पूंजी पर प्रभाव। पुराने साझेदारों के पूंजी खाते त्याग के अनुपात में जमा किए जाते हैं। लाभ प्राप्ति अनुपात में व्यवसाय जारी रखने वाले साझेदारों के पूंजी खाते नफे के अनुपात से नामे किए जाते हैं। छठवां, प्रयोग। इसका प्रयोग नए साझेदार द्वारा लाई गई ख्याति को बांटने के लिए किया जाता है। मतलब ये कि अगर त्याग के अनुपात है और अगर नए साझेदार ख्याति ला रहा है तो उसको इस अनुपात में बांटा जाएगा। लाभ प्राप्ति अनुपात में देखते हैं। इसका प्रयोग अवकाश या मृतक साझेदार को विद्यमान साझेदारों द्वारा की जाने वाली क्षतिपूर्ति की राशि वहन करने के लिए किया जाता है।
यहाँ पर यह ध्यान देने योग्य बात है कि साझेदारी फर्म में किसी भी कारण नए साझेदार के प्रवेश, साझेदार के अवकाश ग्रहण व विद्यमान साझेदार द्वारा लाभ हानि में परिवर्तन करने पर लाभ हानि अनुपात में परिवर्तन होता है, तब यह अनिवार्य है कि त्याग अनुपात या प्राप्ति अनुपात की गणना की जाए। मतलब ये कि अगर साझेदार में किसी भी कारण से अगर प्रवेश कर रहे हैं या अवकाश ग्रहण कर रहे हैं तो उसमें लाभ हानि अनुपात में परिवर्तन होगा, तब यह अनिवार्य है कि त्याग अनुपात या प्राप्ति अनुपात की गणना की जाए, अगर ये वाले कंडीशंस होंगे तो। इस अनुपात के आधार पर ख्याति की राशि का समायोजन संचयों एवं अवितरित लाभ का एवं पुनर्मूल्यांकन के लाभ हानि की राशि को समायोजित किया जाता है। ख्याति का मूल्यांकन। जब विद्यमान साझेदार के बीच लाभ हानि अनुपात के विभाजन में किसी प्रकार से परिवर्तन होता है तो इस स्थिति में एक साझेदार द्वारा दूसरे साझेदार के लाभ के हिस्से को क्रय कर लिया जाता है या फिर ले लिया जाता है। ऐसी स्थिति में क्रय करने वाले साझेदार द्वारा त्याग करने वाले साझेदार को ख्याति के मूल्य में से, ख्याति की राशि में से अनुपातिक राशि को हानि के रूप में या क्षति के रूप में दे दी जाती है। तो ऐसी स्थिति में जितनी भी राशि जो दी जाएगी वो उसके ही लाभ के बराबर होता है। इस स्थिति में इसकी जो जनरल एंट्रीज होगी वो इस प्रकार से होगी, जिसको प्राप्त हो रहा है, जो साझेदार प्राप्त कर रहा है राशि, उसका जो खाता है वो डेबिट किया जाएगा और जो त्याग कर रहा है उसका पूंजी खाता, उस साझेदार के पूंजी खाते को क्रेडिट किया जाएगा। मतलब gaining partners capital account debit to sacrificing partners capital account. अब इससे संबंधित हम कुछ सवाल बनाते हैं। राम एवं श्याम एक फर्म में साझेदार हैं जो लाभ हानि तीन अनुपात दो के अनुपात में बांटते हैं। वे भविष्य में लाभ को समान अनुपात में बांटने का निश्चय करते हैं। इस उद्देश्य हेतु ख्याति का मूल्यांकन पचास हजार रुपये किया गया। उपयुक्त व्यवस्था के लिए आवश्यक प्रविष्टियां कीजिए। जैसे कि इस सवाल में दिया है कि दो साझेदार हैं, एक है राम और दूसरा है श्याम। उनका जो पुराना अनुपात है तीन अनुपात दो, और जब नया अनुपात लिया गया था तो ये बोला गया था कि नए अनुपात में दोनों बराबर हिस्से में बांटेंगे, मतलब एक अनुपात एक। पुराना अनुपात उनका दिया है तीन अनुपात दो और नया जो अनुपात है वो एक अनुपात एक। अब हम यहाँ पे फिर से सैक्रिफाइसिंग रेशियो मतलब त्याग रेशियो या फिर गेनिंग रेशियो मतलब प्राप्ति का रेशियो निकालेंगे।
तो इसका सूत्र है पुराना अनुपात माइनस नया अनुपात। सबसे पहले हम राम का निकालेंगे। राम का पुराना अनुपात दिया है तीन बटे पाँच और नया अनुपात दिया है एक बटे दो। जब इसको कैलकुलेशन करेंगे तो यहाँ पे दस आएगा, मतलब एलसीएम जो है वो टेन आएगा। और ऊपर से कैलकुलेशन करने के बाद जब गणना की जाएगी तो उसमें आ जाएगा छः माइनस पाँच, तो यहाँ पर आ गया एक बटे दस, मतलब ये हुआ त्याग का अनुपात, मीन्स सैक्रिफाइसिंग रेशियो। वैसे ही जब श्याम का करेंगे तो श्याम का अनुपात है दो अनु दो बटे पाँच माइनस एक बटे दो। जब इनका एलसीएम निकालेंगे तो फिर से दस आएगा और कैलकुलेशन करने के बाद ऊपर आएगा चार माइनस पाँच। जब चार में से पाँच को घटाएंगे तो माइनस वन आएगा, माइनस वन अपॉन टेन मतलब माइनस एक बटे दस। ये हो जाएगा गेनिंग रेशियो या प्राप्ति का रेशियो। अब इसमें यह दिया है कि राम जो है वो त्याग का अनुपात है और श्याम जो है वो प्राप्ति का अनुपात है। अब यहाँ पे गुडविल दिया है क्वेश्चन में पचास हज़ार, उस पचास हज़ार का जो भी गणना है वो दोनों में किया जाएगा, दोनों के अनुपात के हिसाब से किया जाएगा। पचास हज़ार को अगर हम राम के में करेंगे तो पचास हज़ार गुणित एक बटे दस आ जाएगा पाँच हज़ार। पाँच हज़ार जो है वो त्याग करेगा राम। सेम वैसे ही श्याम में हम करेंगे तो पचास हज़ार गुणित माइनस वन अपॉन टेन तो उसमें आ जाएगा माइनस पाँच हज़ार, मतलब ये कि श्याम को प्राप्त होगा, गेनिंग रेशियो था इसलिए उसको प्राप्त होगा। अब इसका हम जनरल प्रविष्टि देखते हैं कि किस प्रकार से किया जाएगा। सबसे पहले श्याम का पूंजी खाता विकलन पाँच हज़ार, फिर राम के पूंजी खाते से पाँच हज़ार, ख्याति का समायोजन किया गया। सेम वैसे ही Shyam's capital account debit five thousand to Ram's capital account five thousand being share of goodwill paid. तो इस प्रकार से इस गुडविल की गणना की जाएगी और जनरल प्रविष्टि की जाएगी। अनिल, बसंत और सुनील साझेदार हैं जो लाभ हानि को पाँच अनुपात चार अनुपात एक के अनुपात में बांटते हैं। यह सुनिश्चित किया गया कि वे एक जनवरी 2018 से नौ अनुपात छः अनुपात पाँच अनुपात में लाभ हानि को बांटेंगे। ख्याति का मूल्यांकन दो वर्षों के क्रम के आधार पर तीन वर्ष के औसत लाभ के आधार पर बांटा जाएगा। गत तीन वर्षों का लाभ बावन हज़ार रुपये, अड़तालीस हज़ार रुपये, इकचालीस हज़ार रुपये था। ख्याति खाता खोलें बगैर जनरल प्रविष्टियां द्वारा ख्याति का व्यवहार कीजिए। अब जैसे इस सवाल में दिया है कि ए, बी और सी मतलब अनिल, बसंत और सुनील तीन साझेदार हैं जिनका पुराना अनुपात दिया है पाँच अनुपात चार अनुपात एक। उसके बाद एक जनवरी को यह तय हुआ, ये डिसाइड हुआ कि नए अनुपात में उनको लाभ हानि का विभाजन किया जाएगा और अगर ख्याति है तो ख्याति का विभाजन भी उसी अनुपात में किया जाएगा। तो नया अनुपात जो था नौ अनुपात छः अनुपात पाँच। अब हम सबसे पहले इसमें नया अनुपात निकालेंगे, हो सकता है वो सैक्रिफाइसिंग रेशियो भी हो या फिर गेनिंग रेशियो, मतलब त्याग का अनुपात भी हो सकता है और मुनाफे का अनुपात भी हो सकता है। तो सबसे पहले हम देखते हैं अनिल, बसंत और सुनील। इसमें पुराना अनुपात दिया है पाँच अनुपात चार अनुपात एक और नया अनुपात दिया है नौ अनुपात छः अनुपात और पाँच। अब इसके बाद हम सूत्र लगाएँगे त्याग का या फिर गेनिंग रेशियो, मतलब सैक्रिफाइसिंग रेशियो या गेनिंग रेशियो, तो उसमें आ जाएगा पुराना अनुपात माइनस नया अनुपात। अब अनिल का देखते हैं पुराना अनुपात क्या होगा, पाँच बटे दस माइनस नौ बटे बीस। जब इसका एलसीएम निकाला जाएगा तो आएगा बीस और जब कैलकुलेशन किया जाएगा तो ऊपर आ जाएगा दस माइनस नौ, मतलब एक बटे बीस। तो इसमें किसी प्रकार से माइनस नहीं है तो ये त्याग का अनुपात होगा, मतलब सैक्रिफाइसिंग रेशियो होगा। अब उसके बाद हम देखते हैं बसंत का, बसंत का हो जाएगा चार बटे दस माइनस छः बटे बीस। फिर इसका एलसीएम निकाले तो बीस आ गया और ऊपर जब उसको हमने कैलकुलेशन किया तो हो गया आठ माइनस छः, मतलब दो बटे बीस। ये फिर से सैक्रिफाइसिंग रेशियो, मतलब अनिल का भी सैक्रिफाइसिंग रेशियो है त्याग का अनुपात और बसंत का भी सैक्रिफाइसिंग रेशियो है त्याग का अनुपात। अब लास्ट में हम देखते हैं सुनील का, तो सुनील में है एक बटे दस माइनस पाँच बटे बीस। फिर इसका एलसीएम निकला बीस, कैलकुलेशन करने के बाद आ जाएगा दो माइनस पाँच। जब दो में से हम पाँच को घटाएँगे तो आ जाएगा माइनस थ्री बटे बीस। तो ये होगा मुनाफे का अनुपात, मतलब प्राप्ति का अनुपात या फिर गेनिंग रेशियो। अनिल को मिल रहा है त्याग का अनुपात, बसंत को मिल रहा है त्याग का अनुपात और फिर सुनील को मिल रहा है मुनाफे का अनुपात, मतलब गेनिंग रेशियो। अब इस क्वेश्चन में बोला है कि वैल्यूएशन मतलब गुडविल दिया हुआ है, गुडविल उसमें बोला गया है ख्याति जो दो वर्षों के क्रय में तीन वर्षों के औसत के बराबर होगा। तो सबसे पहले हम ख्याति की गणना करेंगे, मतलब वैल्यूएशन ऑफ गुडविल करेंगे। इसमें तीन वर्ष का एवरेज प्रॉफिट औसत लाभ दिया है, तो इन तीनों वर्षों के लाभ को जोड़ने के बाद तीन से भाग देंगे तो वो हो जाएगा गुडविल का कैलकुलेशन। तो उसका सूत्र किस प्रकार से होगा, ख्याति बराबर औसत लाभ गुणित वर्षों का क्रय, जितने वर्षों का क्रय बोला गया है उसको गुणा करेंगे, मतलब goodwill equals to average profit into purchase of years. अब उसमें हम सबसे पहले औसत लाभ निकालेंगे, औसत लाभ कितना दिया है? तीन साल का, एक का दिया है बावन हजार, उसके बाद दिया है अड़तालीस हजार और उसके बाद दिया है इकचालीस हजार। जब तीनों को जोड़ा जाएगा तो उसमें आ जाएगा एक लाख इकचालीस हजार और इस एक लाख इकचालीस हजार को हम तीन से भाग देंगे तो औसत प्रॉफिट जो भी है वो निकल के आ जाएगा। जब हम एक लाख इकचालीस हजार को तीन से भाग देंगे तो वो निकलेगा कितना? सैंतालीस हजार। सैंतालीस हजार कितना हुआ? औसत लाभ हुआ। अब इस औसत लाभ को हम सूत्र में रखेंगे, गुडविल के सूत्र में, मतलब एवरेज प्रॉफिट। एवरेज प्रॉफिट कितना है? सैंतालीस हजार गुणित वर्षों का क्रय, क्वेश्चन में दिया है दो वर्षों का क्रय, तो सैंतालीस हजार को हम दो से गुणा करेंगे। जब हम सैंतालीस हजार को दो से गुणा करते हैं तो उसमें आ जाएगा नाइन्टी फोर थाउजेंड। अब उसके बाद तीनों की ख्याति निकालेंगे। एक पूरी की पूरी ख्याति निकल गई है, तीनों की कितनी है। अब हमने लाभ का अनुपात, त्याग का अनुपात निकाला है तो उस अनुपात में हम ख्याति को बांटेंगे। सबसे पहले हम अनिल का देखेंगे। अनिल का है ninety four thousand into one upon twenty. जब इसको वन अपॉन ट्वेंटी से हम भाग दे के गुणा करेंगे तो ये आ जाएगा फोर्टी सेवन हंड्रेड। अब उसके बाद हम देखते हैं बसंत का। बसंत का फिर ninety four thousand into one two upon twenty, two upon twenty त्याग का अनुपात किसका आया था? बसंत का आया था। जब हम इसको गुणा भाग देके गुणा करेंगे तो ये आएगा नाइन्टी फोर हंड्रेड। ये भी त्याग का अनुपात है, मतलब कि अनिल भी त्याग करेगा और बसंत भी त्याग करेगा। उसके बाद सुनील में आते हैं। सुनील का है ninety four thousand into three upon twenty. जब इसको हम भाग देंगे और तीन से गुणा करेंगे तो ये आ जाएगा फोर्टीन थाउजेंड वन हंड्रेड, मतलब चौदह हजार एक सौ। ये होगा गेनिंग रेशियो, मतलब कि सुनील को मिलेगा इतना, अनिल देगा, बसंत देगा और मिलेगा किसको? सुनील को मिलेगा। तो इसकी जनरल एंट्रीज किस प्रकार से हो जाएगी? सुनील का पूंजी खाता विकलन 14,100 मतलब 14,100 से, उसके बाद अनिल के पूंजी खाते से 4,700 और बसंत के पूंजी खाते से 9,400। वैसे ही देखते हैं हम इंग्लिश में, Sunil's capital account debit 14,100 to Anil's capital account 4,700 to Basant's capital account 9,400। तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन को बनाया जाएगा। इसमें तीन चीज़ का कैलकुलेशन हुआ है। एक हुआ है नया अनुपात, उसके बाद गुडविल का हमने कैलकुलेशन किया है, मतलब ख्याति की गणना की है, उसके बाद हमने उसकी जनरल एंट्रीज भी की है। तो जब इस प्रश्न में तीन चीज़ दी जाएगी तो इस प्रकार से इसका कैलकुलेशन होगा। अ, ब व स एक फर्म में बराबर के साझेदार हैं। यह तय हुआ कि वे भविष्य में तीन अनुपात दो अनुपात एक के अनुपात में लाभ हानि बांटेंगे। साझेदारों के त्याग अनुपात एवं लाभ हानि अनुपात की गणना कीजिए।
अब जैसे इस सवाल में दिया है कि अ, ब और स साझेदार हैं जो बराबर के अनुपात में अपना लाभ हानि बांटते हैं। तो इस क्वेश्चन में दिया है कि नया अनुपात, जब उन्होंने नया साझेदारी की तो नया अनुपात जो आएगा उसमें वो होगा तीन अनुपात दो अनुपात एक, उसमें उनका जो भी लाभ हानि है वो विभाजन किया जाएगा। तो अब हम देखते हैं कि इसमें नया अनुपात हम कैसे निकालेंगे, या तो वो त्याग का अनुपात होगा या फिर वो नफ़े का अनुपात होगा या प्राप्ति का अनुपात होगा, मतलब सैक्रिफाइसिंग रेशियो होगा या फिर गेनिंग रेशियो होगा। और अगर आंसर माइनस में आएगा तो वो प्राप्ति के अनुपात में लिया जाएगा, मतलब गेनिंग रेशियो में लिया जाएगा। और अगर आंसर प्लस में आ रहा है, मतलब माइनस नहीं आ रहा है, तो उस केस में वो जो अनुपात होगा वो होगा त्याग का अनुपात या फिर सैक्रिफाइसिंग रेशियो। अब देखते हैं इस सवाल को कैसे बनाना है। अ, ब और स तीन साझेदार हैं, उनका पुराना अनुपात दिया है एक, एक और एक, मतलब बराबर में बांट रहे हैं इसलिए एक, एक और एक अनुपात दिया हुआ है। नया अनुपात उनका मतलब न्यू रेशियो क्वेश्चन में दिया है तीन अनुपात दो अनुपात एक। अब हम सूत्र देखते हैं त्याग का या मुनाफे का क्या होगा, उसमें आ जाएगा पुराना अनुपात माइनस नया अनुपात, मतलब old ratio minus new ratio. अब उसके बाद ए, ए का जो पुराना रेशियो क्या है एक बटे तीन, क्वेश्चन में दिया है एक एक एक, तो पुराना रेशियो क्या हो गया ए का एक बटे तीन माइनस तीन बटे छः, नया अनुपात में ए का दिया हुआ है तीन, तो ये हो जाएगा तीन बटे छः बराबर हो जाएगा दो माइनस तीन बटे छः। जब हम इसको गणना करेंगे, इसका जब हम कैलकुलेशन करेंगे तो उस केस में ये हो जाएगा दो बटे दो माइनस तीन बटे छः बराबर माइनस वन अपॉन सिक्स। ये माइनस आएगा वो इसलिए कि दो में से तीन को घटा रहे हैं, दो छोटा नंबर है, जब छोटे नंबर से बड़े नंबर को घटाते हैं तो उस केस में माइनस में आंसर आता है। तो ये है माइनस वन अपॉन सिक्स, मतलब ये हो गया प्राप्ति का अनुपात या गेनिंग रेशियो। अब हम बी का देखेंगे, बी का दिया है एक बटे तीन, एक बटे तीन माइनस दो बटे सिक्स। जब हम इसका एलसीएम निकालेंगे तो सिक्स आएगा और जब इसको हम कैलकुलेट करेंगे तो ये आ जाएगा दो माइनस दो बटे सिक्स। जब दो में से दो को घटाएंगे तो ज़ीरो हो जाएगा। तो इसका जो अनुपात आएगा ना प्राप्ति का आएगा ना त्याग का आएगा, मतलब ना सैक्रिफाइसिंग रेशियो आएगा ना उसका गेनिंग रेशियो आएगा। तो ये हो जाएगा ज़ीरो बटे सिक्स। तो इसको ना तो किसी प्रकार से मुनाफा होगा ना ही ये कोई त्याग करेगा। <clears throat> अब उसके बाद तीसरा हम देखते हैं वो है सी। सी का आ जाएगा एक बटे तीन माइनस वन अपॉन सिक्स, मतलब जब हम इसका एलसीएम निकालेंगे तो फिर से इसका छः एलसीएम आएगा और दो माइनस एक कैलकुलेशन करने के बाद ऊपर आ जाएगा दो माइनस एक, जब दो में से एक को घटाएंगे तो एक आएगा, एक बटे छः, एक बटे छः ये प्लस में आया है तो ये त्याग का अनुपात माना जाएगा, मतलब सैक्रिफाइसिंग रेशियो माना जाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर ए का जो रेशियो होगा वो प्राप्ति का होगा, मतलब गेनिंग रेशियो होगा minus one upon six. B का नील आएगा क्योंकि ज़ीरो आया है, और सी का आया है एक बटे छः, मतलब त्याग का अनुपात या फिर सैक्रिफाइसिंग रेशियो। इस प्रकार से इस सवाल को बनाया जाएगा। मोहन, सोहन एवं रोहन एक फर्म में साझेदार हैं जो लाभ हानि को क्रमशः दो अनुपात दो अनुपात एक के अनुपात में बांटते हैं। एक अप्रैल 2018 से समान अनुपात में लाभ हानि बांटने का निश्चय किया। साझेदारों द्वारा त्याग एवं प्राप्ति अनुपात की गणना कीजिए। अब हम देखते हैं कि इस सवाल में क्या दिया है। इस सवाल में तीन साझेदार हैं, मोहन, सोहन और रोहन। इनका पुराना अनुपात दिया है दो अनुपात दो अनुपात एक में ये अपने लाभ हानि को बांटते थे। अब ये तय हुआ कि इनका नया अनुपात होगा, नया अनुपात है एक अनुपात एक अनुपात एक अनुपात, मतलब तीनों अब जो लाभ हानि को बांटेंगे वो बराबर में बांटेंगे, मतलब एक अनुपात एक अनुपात एक अनुपात। अब यहाँ पे हम सूत्र देखेंगे सैक्रिफाइसिंग या गेनिंग रेशियो का, मतलब त्याग या मुनाफे का अनुपात, ये हो जाएगा पुराना अनुपात माइनस नया अनुपात, मतलब old ratio minus new ratio. अब हम यहाँ पर तीनों का देखते हैं कि कैसे निकलेगा रेशियोज। सबसे पहले मोहन का देखेंगे। मोहन का पुराना अनुपात दिया है दो बटे पाँच माइनस एक बटे तीन, जो नया अनुपात है। जब हम तीन और पाँच का एलसीएम निकालेंगे तो वो फिफ्टीन आएगा, फिफ्टीन, और जब कैलकुलेशन करेंगे, गणना करेंगे तो ऊपर आएगा छः माइनस पाँच, मतलब इसका हो गया एक बटे पंद्रह। अब एक बटे पंद्रह आ रहा है तो ये त्याग का अनुपात या फिर सैक्रिफाइसिंग रेशियो इसका आएगा। अब उसके बाद हम सोहन का देखते हैं। सोहन का दिया है दो बटे पाँच माइनस वन अपॉन थ्री, फिर जब इसका एलसीएम निकालेंगे तो ये आएगा फिफ्टीन, फिफ्टीन, और जब कैलकुलेशन करेंगे तो फिर से ऊपर आएगा छः माइनस पाँच, फिर इसका भी आ जाएगा एक बटे पाँच, जो त्याग का अनुपात होगा या सैक्रिफाइसिंग रेशियो होगा। अब रोहन का देखते हैं। रोहन का दिया है एक बटे पाँच माइनस एक बटे तीन, जब इसका एलसीएम निकालेंगे तो एलसीएम फिर से फिफ्टीन आएगा और जब कैलकुलेट करेंगे तो ऊपर आ जाएगा तीन माइनस पाँच, जब तीन में से पाँच को घटाएंगे तो ये आ जाएगा माइनस दो बटे पंद्रह। अब ये माइनस में है तो ये गेनिंग रेशियो होगा, मतलब प्राप्ति का रेशियो होगा। तो इस प्रकार से मोहन का होगा एक बटे पंद्रह, सोहन का होगा एक बटे पंद्रह और फिर रोहन का होगा माइनस दो बटे पंद्रह। इस प्रकार से इस सवाल को बनाया जाएगा।